नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। आइए आज हम सभी मूली के पत्तों को खाने के फ़ायदे के बारे में जानते हैं। हम सभी मूली के पत्तों का सेवन करते हैं, लेकिन क्या आपने कभी भी इसके पत्तों के स्वास्थ्य लाभों के बारे में सोचा है? मानो या ना मानो, लेकिन वास्तव में मूली के पत्तों में मूली से अधिक पोषक तत्व शामिल होते हैं। वे ऐसे गुणों से भरे हुए हैं जो आपको बीमारियों से दूर रखने में मदद करते हैं। ये पोषक तत्वों से समृद्ध आहार प्रदान करते हैं और लौह, calcium, folic acid, vitamin C और फास्फोरस जैसे कुछ महत्वपूर्ण खनिज कई शारीरिक कार्यों के लिए आवश्यक हैं। तो क्या आप इन स्वास्थ्य लाभों के बारे में जानना चाहेंगे? जी हाँ, तो आइए जानते हैं इससे होने वाले फ़ायदों के बारे में। सबसे पहले तो मूली के फायदे रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं। मूली के पत्तों में मौजूद उच्च लोहा सामग्री थकान के लिए एक आदर्श निवारक है। मूली के पत्ते खनिज में भरपूर होते हैं, जैसे लोहे और फास्फोरस, जिससे शरीर की प्रतिरक्षा बढ़ जाती है। इनमें vitamin C, vitamin A, thiamine जैसे अन्य आवश्यक खनिज भी शामिल हैं, जो थकान का मुकाबला करने में मदद करते हैं। एनीमिया और कम हीमोग्लोबिन के स्तर वाले मरीजों को मूली के पत्तों को ग्रहण करने से फायदा हो सकता है, क्योंकि पत्तियों में मौजूद लोहा उनकी मेडिकल कंडीशंस को कम करेगा। मूली के पत्ते हैं आहार फाइबर का स्रोत। मूली के पत्तों में मूली की तुलना में अधिक फाइबर होता है। फाइबर को पाचन क्रिया में मदद करने के लिए जाना जाता है। मूली की पत्तियों की मदद से कब्ज और फूला हुआ पेट जैसे असुविधाजनक समस्या में मदद मिलती है। मूत्रवर्धक के रूप में मूली की पत्तियों का आप लाभ उठा सकते हैं। मूली के पत्तों का रस एक प्राकृतिक मूत्रवर्धक है। यह स्टोन्स को पिघलाने में मदद करता है और मूत्राशय को साफ करने में मदद करता है। इसके यह गुण मूली में भी होते हैं। मूली के पत्तों में मजबूत रेचक गुण होते हैं जो कब्ज और प्लांटिंग को कम करने में मदद करते हैं। इसके अलावा मूली के पत्तों के लाभ में से एक मुख्य लाभ है कि ये ब्लड को प्यूरिफिकेशन के साथ क्लीन करता है। मूली के पत्तों में रक्त शोधक गुण होते हैं। यह स्कर्वी को रोकने में मदद करते हैं। यह आश्चर्य की बात है क्योंकि मूली के पत्तों में जड़ों की तुलना में अधिक मात्रा में विटामिन सी होती है और इसीलिए मूली के पत्तों में जड़ की तुलना में मजबूत एंटीकोब्रियोटिक गुण होते हैं। बवासीर का अचूक दवा है मूली के पत्ते। जी हाँ, मूली के पत्तियों को बवासीर जैसे दर्दनाक स्थितियों के इलाज में मदद करने के लिए बहुत ही अच्छा पाया गया है। जीवाणुरोधी गुणों के कारण मूली के पत्ते सूजन को कम करने के लिए जाने जाते हैं। मूली के पत्तों को सुखाकर पाउडर तैयार करें। इसके बाद बराबर मात्रा में चीनी और पाउडर को पानी में मिलाकर थिक पेस्ट तैयार करें। इस पेस्ट को खाया जा सकता है या सूजन पर लगाया जा सकता है। इसके अलावा पीलिया में मूली के पत्तों का जूस बेहद लाभकारी होता है। मूली की पत्तियों से पीलिया जैसी बीमारियों का इलाज होता है। मूली की पत्तियों को इस स्थिति को ठीक करने में कुशल पाया गया है। पत्तियों को पीसकर एक छिद्रपूर्ण कपड़े के माध्यम से अर्क निकालें।
की आवश्यकता होती है। पीलिया का इलाज करने के लिए 10 दिनों तक रोजाना आधा लीटर रस का सेवन करें। कई हर्बल दवाओं के स्टॉक में लोगों के लिए मूली का रस होता है। मूली के पत्ते हैं गठिया रोग की दवा। गठिया शायद दुनिया में सबसे दर्दनाक बीमारियों में से एक है। इसमें जोड़ों में दर्द और भयानक सूजन होती है, जो सभी तरह की असुविधा पैदा कर सकते हैं। मूली के रस का बराबर मात्रा में चीनी और पानी मिक्स करके एक पेस्ट बनाकर इस्तेमाल किया जा सकता है। यह पेस्ट ऊपरी तौर पर घुटनों के जोड़ों पर लगाया जा सकता है। इस पेस्ट का नियमित उपयोग दर्द को दूर करने और सूजन को कम करने में मदद करता है। इसके अलावा यह मधुमेह से छुटकारा दिलाती है। जी हाँ, मूली के पत्तों में कई गुण होते हैं जो रक्त शर्करा के स्तर को कम करने में मदद करते हैं। इस प्रकार मूली के पत्ते शुगर यानी कि मधुमेह में शामिल किए जाने वाले कुछ महत्वपूर्ण खाद्य पदार्थों में से एक हैं। मूली के पत्ते उच्च रक्त ग्लूकोज के स्तर को कम करके मधुमेह को रोकने में मदद करते हैं। शरीर से विषाक्त पदार्थों को दूर करने में भी मूली के पत्तों का कोई तोड़ नहीं है। मूली के पत्तों में आवश्यक पोषक तत्व शामिल होते हैं। इनमें मौजूद पोषक तत्व और रोगाणुरोधी और जीवाणुरोधी गुण शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करते हैं। इसके अलावा कैंसर के उपचार में भी आप मूली के पत्तों का प्रयोग कर सकते हैं। पत्तियां विटामिन सी में उच्च होती हैं, जो एक एंटीऑक्सीडेंट के रूप में कार्य करती हैं और शरीर में डीएनए कोशिकाओं को मुक्त कण के हानिकारक प्रभावों को नियंत्रित करते हैं। इस पौधे में उपस्थित फाइटोकेमिकल्स और एंथोसाइनिन कैंसर संबंधी गुणों के विरोधी हैं और शरीर को कोलन, पेट, गुर्दा और आंतों जैसे कैंसर से बचाते हैं। तो देखा दोस्तों आप सभी ने, आज हम आप सभी के लिए लेकर के आए थे एक ऐसी जानकारी जिसके सहारे आप बहुत सारी बीमारियों का इलाज कर सकते हैं। जी हाँ, बहुत लोगों को देखा होगा आपने कि मूली के पत्तों को खाते नहीं हैं बल्कि फेंक देते हैं, लेकिन मूली के पत्ते भी मूली की तरह ही बेहद लाभकारी साबित होते हैं अगर आप इनका सदुपयोग करते हैं तो। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।